अगले सूत्र में ashtavakra कहते हैं, निरपेक्षो निर्विकारो निर्भरः शीतलाशयः अगाध बुद्धिर क्षुब्धो भव चिन्मात्र वासनः। कह रहे हैं कि आप इच्छा रहित, अपेक्षा रहित, निरपेक्षो, विकार रहित, निर्विकारो, घन शीतलता के धाम, अगाध बुद्धिमान हैं, शांत होकर केवल चैतन्य की इच्छा वाले हो जाइए। हम कौन हैं, हम क्या हैं, ये हम स्वयं नहीं देखते। हम संसार की नज़रों में अपने आप को झांकते हैं, अपने बारे में देखते हैं कि मैं कौन हूं। संसार तुमसे कह देता है कि तुम भले इंसान हो तो तुम अपने आप को भला मान लेते हो। संसार ने तुमसे कह दिया तुम स्त्री हो तो तुमने अपने आप को स्त्री मान लिया, तुम पुरुष हो तो तुमने अपने आप को पुरुष मान लिया। जरा कल्पना करो, मान लो कि दो व्यक्ति रहे हों, दस व्यक्ति रहे हों शुरू में, क्या ये ठप्पा लगा हुआ था पहले से कि तुम स्त्री हो, तुम पुरुष हो, तुम्हारे ये अधिकार और कर्तव्य होंगे और तुम्हारे ये अधिकार और कर्तव्य होंगे? क्या जब पैदा होते हो तब तुम धर्म, जाति, देश, अपनी राष्ट्रीयता, ये सब लेकर पैदा होते हो? देखो तुम क्या बने बैठे हो। जो तुम अपने आप को माने बैठे हो, जो तुम बने बैठे हो, वो सब कुछ तुम्हें संसार से ही मिला है। संसार ने तुम्हें बताया है कि तुम गोरे हो, तुम अच्छे इंसान हो, तुम काले हो, तुम बुरे इंसान हो, तुम अनपढ़ हो, तुम सम्मान के लायक नहीं, तुम गरीब हो, तुम सम्मान के लायक नहीं, तुम शूद्र हो, तुम सम्मान के लायक नहीं, तुम शूद्र हो तो तुम्हारे ये ये कर्तव्य होंगे, ये ये दायित्व होंगे, तुम ऐसे रहोगे समाज में। सब कुछ तुम्हें संसार ने बताया ना, और तुमने मान भी लिया। और ashtavakra कह रहे हैं कि तुमने अपने आप को मान लिया, जो तुमने मान लिया तुम वही हो जाओगे। कुछ भी तो हम नहीं जानते अपने बारे में। क्यों हमें किसी की कही बात कभी सुख दे जाती है तो कभी दुख दे जाती है? क्योंकि ये संसार तय कर रहा है कि तुम कौन हो, तुम क्या हो, तुम कब खुश होगे, तुम कब दुखी हो जाओगे। तुमने अपना रिमोट दूसरे के हाथ में दे दिया है। वो बटन दबाता है तो तुम खुश हो जाते हो, वो बटन दबाता है तो दुखी हो जाते हो। मेरा मुझ में कुछ नहीं, हमारा हम में कुछ है ही नहीं, सब कुछ दूसरों को दिया हुआ है। यही हमारी पीड़ा है, यही हमारा दुख है। क्योंकि दूसरों का दिया हुआ है तो सदा ये डर बना रहता है कि दूसरा छीन ना ले। सम्मान दूसरों ने दिया है तो दूसरा व्यक्ति छीन भी सकता है। हमारी और समस्या क्या है? और जब कह रहे हैं ashtavakra, तुम वो हो जो इच्छा रहित है, निरपेक्षो, इच्छा रहित, अपेक्षा रहित। लेकिन हम संसार से ही तो सदा अपेक्षा करते हैं। हम अपेक्षा करते हैं संसार हमें ये दे, संसार हमारे साथ ऐसे व्यवहार करे। हम सदा अपेक्षा में जीते हैं। और ashtavakra कह रहे हैं तुम वो हो जो अपेक्षा रहित है, जो किसी से कोई अपेक्षा नहीं करता, क्योंकि तुम्हारे सिवा और कोई है ही नहीं। तुम चैतन्य मात्र हो। और चैतन्य की क्या इच्छा होगी, किससे इच्छा होगी, क्या करेगा वो कुछ पा करके, उसके सिवा कुछ है नहीं। तुम शरीर होते तो मरने के बाद शरीर तो पड़ा रहता है, क्या तब शरीर कोई अपेक्षा रखता है? नहीं। लेकिन तुमने तो सब कुछ अपनी पहचान इस शरीर से जोड़ रखी थी। पड़ा है, लोग जर लाने की तैयारी कर रहे हैं, कोई अपेक्षा नहीं रही, अब सब मिट गई। तो ये बात पहले ही जान लो कि तुम अपेक्षा रहित हो। इसलिए ashtavakra कह रहे हैं जब से कि तुम क्षुद्र नहीं हो, तुम विराट हो, तुम तुम बोध स्वरूप हो, तुम ज्ञान स्वरूप हो, तुम में कोई कमी नहीं है, तुम में कोई खोट नहीं है। तुम अपने आप को बस माने बैठे हो कि तुम क्षुद्र हो, तुम छोटे हो, तुम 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 संकुचित हो, तुम वो हो नहीं। तो कह रहे हैं निरपेक्षो निर्विकारो निर्भरः शीतलाशयः। अगर तुम इच्छा रहित हो तो उस चेतना में जियो, उस बोध में जियो कि तुम इच्छा रहित हो। फिर क्यों किसी से मांगना, क्यों संसार की आंखों में अपने लिए सम्मान झांकना, किसी तरह की भीख मांगना। इन शब्दों का उल्टा अर्थ मत लगा लेना। ये मत कहने लग जाना कि क्या शरीर को भोजन भी ना दे, क्योंकि भोजन तुम्हारी समस्या नहीं है, भोजन तुम्हारे दुख का कारण नहीं है। क्योंकि जिसके पास भर भर के भोजन रखा है, जो भोजन का व्यापारी है, भूखा तो वो भी है। किसका? इच्छा की आपूर्ति अभी नहीं हुई। अपेक्षाएं बहुत पाल रखी हैं। पिता ने पुत्र से अपेक्षा रखी है, पति ने पत्नी से, पत्नी ने पति से अपेक्षाएं लगा रखी हैं। इन सब के सिवा क्या हमारा और कोई दुख है? हम संसार से, नौकरी से, बॉस से, पढ़ाई से, सबसे ही तो अपेक्षा रखते हैं। बिना अपेक्षा के क्या हमारा एक कदम भी उठता है? बिना अपेक्षा का क्या हमारा कोई एक विचार भी होता है? हमारा हर विचार, हर कर्म, हर कदम किसी न किसी अपेक्षा पर आधारित है, किसी न किसी इच्छा से संचालित है। जाकर देखो चौराहे पर जो तुम्हें भागती दौड़ती गाड़ियां हैं, कौन दौड़ा रहा है इनको? इनको दौड़ा रही है इनकी इच्छा है।
सब इच्छाओं की पूर्ति के लिए दौड़ रहा है। किसी को गाड़ी चाहिए, किसी को बंगला चाहिए, किसी को बीवी चाहिए, किसी को बच्चा चाहिए, किसी को पद चाहिए, किसी को प्रतिष्ठा, किसी को पहचान चाहिए, किसी को धन चाहिए। इन्हीं सब की पूर्ति के लिए तो सब दौड़ रहे हैं ना। सुबह से उठते हैं, जाते हैं, शाम तक घिसाते हैं और वापस आते हैं। तो जब भी चौराहे को देखो तो देखना कि ये तुम्हारे मन की दौड़ है और तुम्हारे मन की दौड़ ही स्थूल रूप रख करके चौराहे पर नजर आ रही है। और तुम्हारे मन की दौड़ है कामनाओं की दौड़, इच्छाओं की दौड़, अपेक्षाओं की दौड़। जब तक इच्छाएं हैं तब तक भाग दौड़ रहेगी। बुद्ध क्यों थम गए? बुद्ध की भागदौड़ क्यों रुक गई? क्योंकि इच्छाएं मिट गई, क्योंकि उन्होंने जान लिया कि वो इच्छा रहित हैं। दुख क्यों मिट गया? क्योंकि अब किसी से अपेक्षा नहीं रखी। क्योंकि तुम अपेक्षा करते हो और अपेक्षाएं कभी पूरी होती नहीं। तुम जैसा चाहते हो वैसा कभी होता नहीं, किंतु फिर भी तुम चाहना नहीं छोड़ते, अपेक्षा रखना नहीं छोड़ते। परीक्षा दी तो उससे अपेक्षा रखोगे, कुछ भी किया उससे कोई ना कोई अपेक्षा रखोगे। उस करने मात्र में तुम नहीं जीते, तुम परिणाम में झांकते रहते हो, अपेक्षा करते रहते हो। यही तो दुख है। तो ashtavakra कह रहे हैं तुम निरपेक्ष हो, आप निरपेक्ष हैं, इच्छा रहित है, निर्विकार हो, विकार रहित है। विकार माने तुम में कोई खोट नहीं है, तुम में कोई कमी नहीं है। हाँ, एक हाथ नहीं है ना, तो ये शरीर की समस्या है। शरीर लंगड़ा है, शरीर गूंगा है, शरीर बहरा है। तुम बहरे नहीं हो, तुम बोध मात्र हो, तुम चैतन्य मात्र हो। संसार तुम्हारी खोट निकालती है। देखो, कोई भी कमी, कोई भी दोष तुम में जब निकाला जाता है, वो क्या सचमुच तुम में दोष है या वो शरीर का, मन का, बुद्धि का दोष है? शरीर में, मन में, बुद्धि में कमी हो सकती है, इनमें खोट हो सकती है, और इनमें खोट है तो वो तुम्हारा दोष नहीं है। कुछ होते हैं जो प्राकृतिक रूप से, शारीरिक रूप से ऐसे होते हैं जिसे संसार सुंदर कहता है, बलवान कहता है, मजबूत कहता है। कुछ होते हैं जो शारीरिक रूप से बिल्कुल कमज़ोर होते हैं, कुरूप होते हैं। पर वास्तव में कुछ भी सुंदर या कुरूप होता नहीं, कुछ भी कमज़ोर या ताकतवर होता नहीं। वो तो हमने ये नाम दिए हैं, हमने बताया है कि ऐसा ऐसा होता है। तो संसार तुम में खोट निकाले, विकार निकाले, तुम्हें खुद में खोट नजर आए, तब तुम उसे ये मत कहो कि ये मेरी खोट है, ये मुझ में खोट है। वो तुम में खोट नहीं है, वो शरीर की खोट है। शरीर को आवश्यकता उसे ठीक करने की, शरीर करेगा, मन काम करेगा अपना। तुम क्यों दुखी होते हो? तुम क्यों उसका शोक मनाते हो?
यदि तुम स्वयं को चैतन्य मात्र मानो, बोध मात्र मानो, जो बस ये जान रहा है कि ऐसा है, तुम वो हो जो जान रहा है, जो साक्षी है, तुम उसके साथ रहो। फिर ये भागदौड़ थम जाएगी, ये अपेक्षाएं रुक जाएंगी, विकार मिट जाएंगे, क्योंकि विकार सिर्फ भ्रम है, माने हुए हैं। तुम अपने आप को माने हुए हो कि तुम में विकार है, जबकि तुम में कोई विकार नहीं। शांत हो जाओ और केवल चैतन्य की इच्छा करो, चैतन्य की इच्छा वाले हो जाइए। क्षुद्र में मत उलझो, तुम विराट हो। हर तरफ चैतन्य का ही नाच है। इच्छा करनी है तो उसकी करो, लेकिन उसकी इच्छा का भी क्या लाभ जो तुम स्वयं हो, जो तुम्हारा स्वभाव है। तुम्हारा स्वभाव है इच्छा रहित, निर्विकार, विकार रहित, घन, शीतल, अगाध बुद्धिमान, बोध स्वरूप, प्रकाश स्वरूप हो तुम। और ये तुम्हें हासिल नहीं करना, ये तुम हो ही। बस जो अपने आप को माने बैठे हो उस मानने से मुक्त हो जाओ। और तुम अगर मान लो कि तुम चैतन्य मात्र हो और इसे देख पाओ, इसे जी पाओ, तो तुम वही हो जाते हो। क्योंकि अभी जो तुम हो, जैसे तुम हो, वो तुम अपने मानने के कारण ही हो। तुमने ऐसा माना इसलिए तुम ऐसे हो। जो तुमने माना तुम वो हो गए। तुमने अपने आप को कमज़ोर माना तो तुम कमज़ोर हो गए। तुमने अपने आप को कुरूप माना, कुरूप हो गए। तुमने स्वयं को छोटा माना तो तुम छोटे हो गए। कोई और तुम्हें छोटा करने नहीं आया, किसी और से तुमने नहीं पूछा कि तुम छोटे हो या बड़े। तुमने अपने आप को ये विश्वास दिया कि तुम छोटे हो, इसलिए तुम छोटे हो गए। और तुम ही अगर मानो कि तुम छोटे नहीं हो तो तुम छोटे नहीं रह जाओगे। ashtavakra हमें बस उन क्षुद्रताओं से निकाल रहे हैं जिनमें हमने इस aham के कारण खुद को फंसा रखा है। क्योंकि aham तो प्रकृति में रहता है और प्रकृति की ही वस्तुओं से जा जा कर के चिपक जाता है, और प्रकृति में जो कुछ है सब कुछ छोटा छोटा है, सब खिलौना है, सब नश्वर है, सब मिट जाना है। तो जो अनित्य है, जो मिथ्या है, जो नश्वर है, जो छोटा है, उससे जा जा कर के aham चिपक जाता है। और छोटी छोटी वस्तुओं का जितना बड़ा ढेर जिसके पास होता है हम उसको बड़ा कह देते हैं, पर वास्तव में वो भी छोटा ही है, क्योंकि उसके पास जो है वो छोटा ही है, बड़ा जो है वो तो उसके पास भी नहीं। तो तुम्हें अपेक्षा रहित होना नहीं है, ये तुम्हारा स्वभाव है। बस तुम संसार को देखे देखे अपेक्षा रखते हो, तुम उन अपेक्षाओं से मुक्त हो जाओ। और मुक्त होने का लिए बस देखना है, जानना है कि ये अपेक्षा है, उसको छोड़ देना है, उसको पकड़ना नहीं है। तुम में विकार नहीं है, पर संसार ने तुम में विकार दिए हैं कि तुम विकार में हो, तुम में ये कमी है, ये दोष है, ये खोट है, तुम उन्हें अस्वीकार कर दो। हाँ, बाहर खोटें हो सकती हैं, वो तुम्हारी खोट नहीं है। चैतन्य में कोई खोट नहीं, चैतन्य तो अपने आप में।